कि रादे रादे फ्रेंड्स मेरे चैनल रादे क्रेशन्स में आपका स्वागत है आज मैं आपको जीरो और एक नंबर की लड्डू गोपाल जी की चोली ब्राना बताऊंगी यह देखिए इसके लिए हम सबसे पहले यहां पर नोट लगाएंगे नोट देखे किस तरह से लगाते हैं इस तरह से थ्रेट को लिया इस तरह से रखा इसमें से लिया थ्रेट को पकड़ा इस तरह से और छोटे वाले धागे को इस तरह से कीच दिया यह हमारा नोट लग गई है अब हम य तो यह हमारी चैन बन जाएगी, देखें, इस तरह से, यह दो चैन बन गई है हमारी, यह इस तरह से करके तीन, इस तरह से करके हम यहाँ पर बारा चैन बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, बारा चैन मनाने के बाद, हम यहाँ पर दो चैन और बनाएंगे, दो चैन बनाने के बाद, अब हम यहाँ पर देखें, क्रोशय हुग में इस तरह से धागा लिया, और जो हमारी यह ठर्ड चैन है, इस में इस अब तरह से CBD को खीच कर निकाल कर लाए। और अब हम यहाँ पर तीन हो प्ताइथ क्यों से फंदे, इस तरह से थीन निकाल देंगे। तो यह हमारा yup half double crochet है। हम जूरी बिना रहे हैं क्योंकि लट्डु और अधे दूब डूबल क्रोशे हैं बनाओंगी यह देखे इस तरह से एक तो हमारी जो शुरू में हमने दो चैनल ली थी एक तो हमारी वह हो गई और एक चैन में हमने दो बार डबल क्रोश्य बना लिया इस तरह से हमारे तीन हो गए अब यहां पर में हर चैन में दो दो बार हाफ डबल क्रोश्य बना लोंगी यह देखे, एक चैन में तो बार 2 उपक्षी बनाओं लगी और लास्ट वाली चैन होगी इसमे मैं 1 भार gibi क्रोश बनाओंगी जैसे यहां शुरूमे मैंने 1 बार half Strike क्रोश लिया है ऐसी ही मैं लास्ट की चैन में 1 बार half double क्रोश fabrics बना लोगी और बाकी सब बीच में जो चैन है उन समय में दो दो बार हाफ डबल क्रोशर बना लूँगी अब यह देखिए यह मैंने इस तरह से यहां पर यह रोग कम्प्लीट कर लिए लास्ट वली में मैंने एक ही बार यह हाफ डबल क्रोशर बनाए है अब मैं फिर से दो चैन लूँगी अपने वक को टर्न करूँगी और नेक्स्ट वली चैन में यह देखिए इक पर हाफ डबल क्रोशर बना लूँगी एक हाफ डबल क्रोशर यह हो गया जो हमने शुरू में दो चैन ली है यह हमारे दो हो गया है यहां पर यहां पर , आगे की साइट बना रही हूं तो यह देखें, अब यहां पर तेन और यह 4 यह ने 1 बाल क्रोश्य demiş को 1965 223, अब यह यह बना लिया हाँ जो नवे मेरी डू लोगया है यह भी द्हギ स्थी Sel graduates यहां पर हम डबल क्रोश्य है बना देगे तो यह धी हमारा और मिद अया है अभकि यहां पर चाहर नहीं है où हम इधर कीया है क्योंकि ये हमारा फरंट साइड होगा चोली अभके इस तरह से तार हम açık आठ हाफ डबल क्रोश्या बना लेंगे, यह देखें, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, आठ हाफ डबल क्रोश्या बनाने के बाद, अब फिर यहाँ चार चेन श्टिया करेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार चेन श्किपक करने के बाद, अब हम यहाँ पर पांचवी चेन में, यह देखें इस तरह से, आठ डबल क्रोश्या बना दिया, यह देखें, यहाँ पर मेरी अप चार, जेखे इस तरह से यहांपर मेरी 4 इस्टिच हैं, भूर मैं इन 4 दबल क्रोश्य के उपर 4 तरह बारं दबल क्रोश्य अबना लूँगी, यह देखे इस तरह से, तो यह देखे इस तरह से मेरी चोली की शेप आ गय है, अब मैं यहाँ पर छोली की लंबाई के लिए यहाँ पर देखिए क दो चैयन ली मैंने अगर आप जीरो नंबर के लड़ू गपाल जी की बना रहे हैं तो आप तर्ड लाइन भी क unity हावट डबल क्रोशे से कीजे और अगर आप एक नंबर के लड्डू को पाल जी की बना रहे हैं तो आप यहां पर डबल क्रोशे से यह ठर्ड लाइंग की दिए तो इससे इसकी लेंद ठीक हो जाएगी एक नंबर के हिसाब से तो यह देखे हैं हमने तीन चैनली शुरू में क्योंकि मैं यह एक नंबर की आप को एबना रहे हैं और और इस नेक्स्ट चैन में हर फ is पर डबल क्रोशरू अपर हर दब लोड इस तरह से ना चैन में डाला इस तरह से खीचा। यह पर दो का एक और दो का एक कर दिया तो यह देखे हैं से उससे थार डबल क्रोशरु ज़ंग. ऐस थे थ už जल्ड की की लंबाई बन जाएगी अगर आप जीरो नंबर की बना रहे हैं तो आप ठर्ड लाइन भी हाफ डबल क्रोशे से कीजिए क्योंकि हमारे जीरो और एक नंबर की लड़ू कुपाल जी बहुत ही प्यारे से छोटे से होते हैं तो उनको यह चोली बिल्कुल ठीक आएगी अब इस तरह से करते हुए है यह मैंने जितने हमारी चैन हे उन सब के ऊपर मैंने यह एक बार डबल क्रोशे बना लिए यह देखिए यह एक बार डबल क्रोशे बन गया यह देखिए हमारी चोली बनकर तयार हो गई है जब हम अपनी ड्रेस का घेरा बनाना शुरू करेंगे तो इसको यहां पर यह देखें ठर्ड चैन में अब यहां पर हम इसको घेरा बनाना स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें शियर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें रदी रदी अगरा बनान点त आद करेंगे रदी bunu चलाएं आपको सब्सक्पार को सब्सक्राइब करेंगे से नु Mexican ब MOSा इस̬म्ट recipes झाल झाल चाल जो कर दो...